Hello everyone, my name is Naman Goyal and today we are going to learn chapter 4 of class 8th Practical Geometry, right? Last lecture में हमने कैसे अपन क्वाड्रिलेटरल्स बना सकते हैं उनको फिनिश कर लिया था, राइट? आज हमारे पास कुछ एक Some Special Cases हैं क्वाड्रिलेटरल के, तो वो हम यहाँ पे ड्रॉ करने वाले हैं, राइट? तो सबसे पहला क्वेश्चन है draw a square, draw a square of side 4 centimetre. ठीक है, हमें क्या करना है, एक स्क्वायर बनाना है जिसका साइड लेंथ कितना है, 4 सेंटीमीटर है, राइट? ठीक है, बनाते हैं। तो सबसे पहले वही रफ फिगर, ठीक है, तो ये एक स्क्वायर मैंने मान लिया ए बी सी और ये डी। ठीक है, अब आपको ये पता है, क्या पता है अपने को कि एक स्क्वायर है तो सारे एंगल जो होने वाले हैं इसके 90 90 90 और चारों साइड भी क्या होंगी, बराबर होंगी, स्क्वायर है ना। तो ये 4 सेंटीमीटर, ये 4 centimetre, this is 4 centimetre and this is 4 centimetre, right. तो सबसे पहले मैंने क्या किया, बेस बना लिया ए बी। सबसे पहले मैंने क्या किया, एक ए बी बेस बना लिया, इसका लेंथ है 4 सेंटीमीटर का, ठीक है। फिर मैंने क्या किया, यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करा 90 डिग्री एंगल पे ना, 90 डिग्री हमें बनाना आता है, ठीक है, ऐसे बनाते हैं अपन 90 डिग्री, यहाँ पे एक आर्क, यहाँ पे एक आर्क, यहाँ पे एक आर्क, यहाँ पे एक आर्क, और ये बन गया 90 डिग्री। सिमिलरली हमने यहाँ से एक बना दिया 90 डिग्री का, ठीक है, ऐसा कुछ। अब सी पॉइंट के लिए, इस सी पॉइंट के लिए बी को सेंटर मानते हुए 4 सेंटीमीटर का हमने क्या लगा दिया, एक आर्क लगा दिया। बी को सेंटर मानते हुए सी पॉइंट के लिए 4 सेंटीमीटर का आर्क लगा दिया, ये पॉइंट मिल गया सी। सेम ए को सेंटर मानते हुए 4 सेंटीमीटर का आर्क लगा दिया फॉर पॉइंट डी, तो ये ऐसा आ जाएगा। तो अगर मैं इन दोनों को जब ज्वाइन करके देखूंगा, ये पॉइंट क्या है मेरे पास, डी, तो जब मैं इन दोनों को ज्वाइन करूंगा तो ये जो मेरे पास फिगर आया है ये क्या है, एक स्क्वायर आया है। बना लेंगे, कर लेंगे स्क्वायर को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ना, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, draw a rhombus ABCD, draw a rhombus ABCD with AC is equals to 6 and BD is equals to 7 centimeter, और ये भी सेंटीमीटर में ना, ठीक है। हमें एक रोम्बस बनाना है ABCD, तो पहले रफ फिगर बना लेते हैं, ठीक है। ये है हमारे पास A B C और ये D, ठीक है। ये ABCD रोम्बस है, ये AC एक डायगोनल है, BD एक डायगोनल है, है ना। अच्छा, अब रोम्बस के जो डायगोनल्स होते हैं वो परपेंडिकुलर होते हैं और बाइसेक्ट भी करते हैं एक दूसरे को, राइट, सही है। तो बनाते हैं ना, देखो सबसे पहले हमने क्या करा, BD जो है हमारे पास, हमारे पास क्या है, BD है हमारे पास, तो हमने एक BD बना लिया, कितने सेंटीमीटर का, 7 सेंटीमीटर का। सबसे पहले हमने क्या किया, BD को कंस्ट्रक्ट किया जो कि 7 सेंटीमीटर का है, राइट। अब हमें पता है कि यार जो ये जो है AC जो है वो BD को बाइसेक्ट भी करेगा और परपेंडिकुलर भी होगा, तो हमने क्या किया, BD का परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया। BD का क्या बनाया, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बनाया। तो बाइसेक्टर कैसे बनाते हैं, देखो जितनी ये लेंथ है उससे हाफ, उससे आधी से ज्यादा लेंथ का हमने एक आर्क बनाया, उससे आधी से ज्यादा लेंथ का। तो जैसे मान लो हमने एक आर्क यहाँ लगाया, वही आर्क उसी डिस्टेंस का आर्क हमने यहाँ लगाया, और जितना यहाँ से लिया था उतना यहाँ से लेके उसने यहाँ लगाया और यहाँ लगाया, ठीक है। तो ये जो लाइन आएगी, ये लाइन इसकी क्या होगी, परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होगी, ठीक है। अब देखो ये पॉइंट अगर ओ माना मैंने, तो ये जो डिस्टेंस है ये वाली, ये पूरी 6 थी, तो ये 3 होगी और ये भी क्या होगी, 3 होगी, राइट। तो <clears throat> इस ओसी के लिए इस पॉइंट को सेंटर लेते हुए 3 सेंटीमीटर का हमने क्या लगाया, आर्क लगाया, तो ये आ गया 3 सेंटीमीटर का आर्क। ये पॉइंट मिल गया हमें सी, सेम 3 सेंटीमीटर का नीचे भी लगा दिया, ये पॉइंट मिल गया हमने को ए। तो ये पॉइंट हमारे पास था, ये जो मिला हमारे को ए सी, ये डायगोनल मिल गया दूसरा, ठीक है। तो अब आप इसको ज्वाइन कर दो, ये आपको ऐसे मिल जाएगा रोम्बस, ठीक है। तो बना लेंगे, बना लेंगे, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा ये चैप्टर फिनिश होता है। नेक्स्ट क्लास में हम स्टार्ट करेंगे चैप्टर 5 विच इज डेटा हैंडलिंग, ठीक है। इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी एक्सरसाइज है वो आप कर सकते हैं, तो उनको बिल्कुल करें। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।